कोलकाता नाइट राइडर को आखिरी ओवर में 21 रनों की जरूरत होती है, लेकिन यकीन मानिए दोस्तों अंतिम ओवर में कुछ ऐसा देखने को मिलता है क्योंकि रिंकू सिंह वहां मौजूद होते हैं और जब तक रिंकू सिंह मौजूद होते हैं तो किसी भी टीम कभी भी जीत सकती है कोलकाता नाइट राइडर। आपको बता दूं यश ठाकुर लखनऊ सुपर जायंट्स की तरफ से आखिरी ओवर लेके आते हैं, वहीं कोलकाता नाइट राइडर की तरफ से रिंकू सिंह मैदान पर मौजूद होते हैं। ओवर की पहली गेंद पर वैभव अरोरा सिंगल लेकर देते हैं रिंकू सिंह को और अब यहां से पांच गेंदों पर जरूरत होती है 20 रनों की, लेकिन ओवर की दूसरी गेंद रिंकू सिंह को वाइड करा देते हैं यश ठाकुर, यानी अब यहां से पांच गेंदों पर 19 रनों की जरूरत होती है, लेकिन ओवर की दूसरी गेंद पर यानी जो लीगल डिलीवरी होती है वो रिंकू सिंह बड़ा शॉट नहीं खेल पाते हैं, वो गेंद हो जाती है खाली, यानी अब चार गेंदों पर 19 रन, यहां से मुकाबला किधर भी जा सकता था, लेकिन अब यहां से ओवर की तीसरी गेंद लेके आते हैं यश ठाकुर, रिंकू सिंह इस पर भी बड़ा शॉट नहीं खेल पाते हैं और केवल एक भी रन नहीं आ पाता, यानी अब मुकाबला रोमांचक हो चला था क्योंकि तीन गेंदों पर 19 रनों की जरूरत होती है। ओवर की चौथी गेंद पर वाइड करा देते हैं यश ठाकुर, यानी अब तीन गेंदों पर 18 रन की जरूरत सामने रिंकू सिंह और ओवर की चौथी गेंद पर लंबा छक्का जड़ देते हैं, यानी अब आखिरी के दो गेंदों पर मुकाबला पहुंच चुका था जहां 12 रनों की जरूरत होती है। रिंकू सिंह पांचवी गेंद का सामना करते हैं, उस गेंद पर करारा चौका जड़ देते हैं और अब यहां से मुकाबला और रोमांचक हो चला था। क्या आखिरी गेंद पर 8 रन चेज हो पाते, ये देखने वाली बात थी, लेकिन रिंकू सिंह जिसके लिए जाने जाते हैं, लंबा छक्का जड़ते हैं, फुल टॉस गेंद होती है, अगर वो रिव्यू लेते तो शायद वो एक तरीके से कह सकते हैं कि कुछ बदला हो सकता था, लेकिन छक्का जड़ने के बावजूद लखनऊ सुपर जायंट्स यह मुकाबला एक रन से जीत जाती है। आखिरी गेंद पर गया हुआ मुकाबला रिंकू सिंह की वजह से एक तरीके से कह सकते हैं आखिरी गेंद पर गया, लेकिन लखनऊ सुपर जायंट्स एक रन के साथ जीत के साथ प्लेऑफ में क्वालिफाई कर चुकी है।